केhington लोगों ने डिगरीज के ऊपर बात किया था इंहोगों को लोगों ने गहाने स्वांजों के आप से अपसे लेखा एक क्षेल को देखा फिर हम लोगों ने लिदेखवसा कि किस परकार से लोग पेडी से करते हैं इन सारे विडियोस लेक्षट्शर्स हम यूटिउब पर upload कर चुके हैं यदि आप अभी तक नहीं देखे ताप उन वीडियोस को देख लिए फिर जो है इन वीडियोस को देखे ताकि जादा आपको समझ में आए ठीक है डियर आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ने से पहले हम लोग बात करेंगे सबसे पहले कि आज के class में जो हम ल आया कि जैसे मानलजे मैं जॉब में था जव तो मेरा भी ट्रांसफर हो रहा था तो ट्रांसफर हो रहा था तो मैं सिर्फ ट्रांसफर हो रहा था ठीक है ना मतलब ट्रांसफर होने के साथ मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं किसी दूसरी जगा जा रहा हूं अस्थान परिवर मतलब उसके अर्थ वहाँ में कोई बदलाव नहीं होगा सिर्फ और सिर्फ उसका जगह परिवर्तन हो जाएगा उसका जो place है वह अपने आप में बदल जाएगा जिस परकार से मैंने क्या कहा कि मैं जब मैं जॉब में था और जब मेरा transfer हो रहा था तो उस समय उस समय सिर्फ और सिर्फ मैं एक जगा से दूसरी जगा गया हुआ था लेकिन मेरे में कोई परिवर्तन नहीं हुआ था ठीक उसी प्रकार से यहां पर हम लोग सेंटेंस में भी वही करेंगे ठीक है जी तो अब आगे बढ़ते हैं आगे जो है हम लोग देखेंगे अच्छा उससे पहले थोड़ा सा बात कर लेते हैं इस लाइक से और सब्सक्राइब के बारे में जी हां अगर मेरी वीडियोस आप सभी को अच्छे लगती है तो लाइक ज़रूर करें अगर आप इस लॉग डाउन में यह जो लॉग डाउन है भी आज़े लॉग डाउन उ जिसके साथ आप बहुत दिनों से जुरे हैं वो भी अगर आप वो भी जो है 12 की तयारी कर रहे हैं तो आप उसके साथ भी उसको भी आप जरूर बोले कि वर सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली हर अपडेट्स हो ही मिलती रहे ठीक है जी आगे बढ़ते हैं और अगर आ हमसे जुरे रहना चाहते हैं सोसल मीडिया पर तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टागराम टेली ग्रम और फेस्बूक पेसको अच्छा इसमें बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं न हमुझे टेलीग्राम पर प्रसनली मैसेज करते हैं और वह कहते हैं कि सर हम कैसे सच नहीं होगा आपके टेलिग्राम चेरल में उपर में सर्च बार रहता है उस सर्च बार में जा करके सर्च किजिए क्या सर्च करेंगे इंग्लिज विथ बाबुल सावन सर्च आपके सामने वो चैनल आजाएगा उस चैनल में नीचे में जॉइन लिखा होगा जी जॉइन कर लिजे आपको जो भी पीडिएफ में सेंड करूंगा उस टेलिग्राम चैनल पे वो आपको वहाँ पर मिल जाएगा ठीक है चलिए इसी Rules of degrees in a sentence वाके में आखर दिउफ जो बदलना है वाके में उसके जो रूल्स हैं उनके उपर बात करेंगे तो सबसे पहले type 1 पढ़ेंगे type 1 पढ़ेंगे type 1 में देखेंगे type 1 में भी हमने इसमें दो rule दिया है और दो rule में सबसे पहला rule हम लोग आज कबर करेंगे type 1 का type 1 का सबसे पहला rule देखेंगे सबसे पहला rule क्या कहता है how to change the sentence of positive degree into competitive degree how to change the sentence of positive degree into comparative degree मतलब how to change कैसे बदले किसको भई the sentence of positive degree positive degree के sentence को किसमें जी comparative degree में ठीक है जी मतलब positive degree से comparative degree में कैसे बदले उसकी लिए rules है और उस rules के कुछ steps होते हैं उस steps को follow करते हुए क्या करना है हमें आगे बढ़ना है तो steps to change the degree इन steps से हमें गुजरना होगा और वो steps कौन है ये 5 steps है ये 5 steps है जिन steps से हमें गुजरना होगा तो पहले steps की बात करते हैं पहले steps में सबसे पहला point क्या गाता है identify the sentence जी हाँ हमें ये पता होना चाहिए जिस sentence की हम बात कर रहे है वो sentence है किसमें क्या वो positive degree का sentence है क्या वो competitive degree का sentence है या फिर वो superlative degree का sentence है यदि आपको इस बात का पता चल जाता है कि वह किस चीज़ का sentence है तो आप आसानी से उसमें transfer कर पाएंगे उसका transformation कर पाएंगे ठीक है जी अब identify कैसे करें तो identify करने के लिए यदि हमें positive degree के बारे में पता करना होता है तो हमने आपको पहले video class में पहले video lecture में जिसमें कि हमने introduction of degrees के उपर बात किया हुआ था उसी में हमने क्या किया था आपको बताया हुआ था कि यह जो positive degree का sentence होता है वो किन-किन चीज़ों को लेता है तो अगर आपको याद नहीं है तो मैं आपको फिर दुबारा से याद दिला देता हूँ ऐसे sentence जो होते है ऐसे sentence मतलब positive degree के sentence वो हमेशा as, as या so as के बीच में रहते हैं ठीक है याद रखिएगा as, as के बीच में कोई adjective और या फिर so as के बीच में कोई adjective रहता है ठीक है याद रखिएगा ऐसे sentence में हमेशा समानता देखी जाती है ये भी मैंने आपको उस वीडियो में बताया हुआ था ठीक है आगे बढ़ते हैं दूसरा point होता है हाँ तो identify करना आप सिग गए दूसरा point है write the last portion of sentence मतलब क्या करना है dear write the last portion of sentence sentence के last portion को लिखना कहा है at the first मतलब शुरू में लिखना है याद रहे sentence के sentence के last portion को अंती में एक बात ये भी याद रखिएगा चाहे हम लोग positive करें चाहे हम लोग competitive करें चाहे हम लोग super relative करें चाहे जो भी करें हमें ये चीज तो पता ही है कि जब भी इनका होगा तो वो noun या pronoun या फिर कोई things होगा या किसी person की बात होगी तो इनी चीजों में से कुछ नकुछ होगा तो इसी लिए याद रखिएगा यहाँ पर ऐसे भी दो वेक्तियों की बीच अगर हम लोग positive करते हैं positive से comparative करने की कोसिस करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है इसमें सामानता देखी जाती है और write the last person मतलब अन्तीम वाले जो things होते हैं या फिर persons होते हैं या फिर कोई pronoun होते हैं तो उन चीजों को हमें क्या करना है first में लिखना है and first person of sentence is written at the last और जो first person है मतलब first sentence का जो first भाग है पर्थम भाग है उस भाग को हमें क्या करना है at the last अन्तीम में लिखना है याद रहे तीसरा point के हम लोग बात करते हैं दूसरे के उपर बात कर चुके हम लोग तीसरे के उपर बात करते हैं affirmative sentence is changed into negative and negative sentence into affirmative याद रहे affirmative साकारात्मक वाक्य जो होंगे is changed into negative अगर आपका sentence देखा जाएगा कि positive degree का sentence यदि affirmative में है साकारात्मक है not नहीं लगा हुआ है तो आपको क्या करना है आपको वैसे sentence को बनाने के लिए यानि कि transfer करने के लिए comparative में आपको क्या करना है not लगा देना है और यदि not लगा हुआ है तो comparative degree में not को remove कर देना है हटा देना है बस वही बातें यहां भी कही जा रही है ठीक है dear वही बातें यहां भी कही जा रही है क्या कहा जा रहा है कि affirmative sentence is changed into negative affirmative sentence is changed into negative and negative sentence into affirmative affirmative sentence मतलब साकारात्मक वाक को बदल देना है negative में नाकारात्मक में और नाकारात्मक वाकि अगर रहे तो उसे बदल देना है affirmative यानि कि साकारात्मक वाकि में आगे बढ़ते हैं change positive form of adjective याद रखेगा positive form of adjective यानि कि adjective का जो positive form होगा मतलब अगर आप positive से जब भी करेंगे तो आप positive से comparative करेंगे यहाँ पर कि हम type 1 में तो वही पढ़ रहे हैं अगर आप देखेंगे यहाँ पर आप देखेंगे कि यदि आपका positive form of adjective है तो into comparative कर देना है उसे याद रखेगा उसे क्या कर देंगे cd कर देंगे cd कैसे किया जाता है आपको पता ही है er लगा दिया जाता है यार लगा दिया जाता है adjective में अब देखते हैं we remove as as याद रखेगा as as जो हमने बताया हुआ था आपको कि identify करने के समय आपको ये भी याद रखना है कि as as or so as आता है positive degree में तो आपको as as or so as को क्या कर देना है remove कर देना है all right then आपको क्या लिखना है then लिख देना है मतलब ये पांच ऐसे रास्ते हैं जिन से हो करके आपको गुजरना होता है पॉजिटिव डिगरी के sentence को comparative degree में करने के लिए ठीक है याद रखेगा ये पांचो ऐसे रास्ते हैं ऐसे steps हैं जिसके माध्यम से आप क्या कर सकते हैं positive degree के sentence को comparative degree में transfer कर सकते हैं चलिए अब हम लोग sentence को देखते हैं और उन sentence के माध्यम से हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा समझने की कोशिस करते हैं ठीक है डियर चलिए जैसे कि आपके सामने example दिया हुआ है आपके सामने example क्या दिया हुआ है रितिका is रितिका is as tall as humanity यही sentence है रितिका is as tall as humanity sentence तो यही है डियर अब हम इसे बनाने की कोशिस करेंगे तो हमने step number one क्या समझा था step number one में यह देखा था कि सबसे पहले हमें identify करना है identify करना है तो हमें पता करता है कि यह sentence है किसका sentence का पता करने के लिए अगर हमें positive degree के बारे में पता हो है या फिर comparative degree के बारे में पता है कि उसका sentence कैसा होता है या फिर superlative degree के बारे में पता है कि उसका sentence कैसा होता है तो हम तुरंत ही पकर लेते हैं कि यह sentence किसका है चलिए, जैसा कि आपको पता है कि positive degree का sentence जो होता है वो as, as के बीच में उसका adjective लिखा जाता है यहां ध्यान देंगे कि इस sentence में as और as के बीच में ये adjective लिखा हुआ है यही है, यहां पर ध्यान देंगे कि as और as के बीच में ये tall जो है adjective लिखा हुआ है इसका मतलब साफ बनता है कि यह जो sentence idea यह किसका है यह positive degree का है यानि कि PD का है किसका sentence है positive degree का sentence है clear हो गई बाते हैं हमें करना क्या है हमें करना क्या है इसका comparative करना है comparative करने के दोरान हम क्या करते हैं सबसे पहले last portion को first में और first portion को last में लिखते हैं अभी थोड़ा दर पहले दूस इस्ट्रे नमबर स्टेफ को देखा था तो अंतीम वाला हिमानसी है हम क्या करेंगे हिमानसी को हम क्या करेंगे डियर शुरुवात में ले आएंगे फर्स्ट में हिमानसी ठीक है हिमानसी अब हिमानसी भी क्या है सिंगलर नाउन है तो इसके साथ क्या लगना है इस लगना ही ह helping work, ठीक है, humanity is, अब क्या हो जाएगा, हम करने क्या जा रहे हैं, हम करने क्या जा रहे हैं, comparative, comparative करने जा रहे हैं, तो आपको पता है, कि हमें यहाँ पर क्या करना है, हमें यहाँ पर यह जो tall है, यह जो adjective है, इसे हम क्या करना है, comparative बनाना है, तो क्या हो जाएगा, humanity is taller हो जाएगा चलिए ठीक है, हम थोरा है space लेकर के चलते हैं चुझकि इसमें एक चीज़ हमें और करना है taller, ठीक है, humanity is taller, अब मैंने क्या बताया था आपको कि उसके बाद हमें क्या लगाना होता है, उसके बाद हमें than दागाना होता है, comparative degree हमेशा आपने बात क्या लेता है, than लेता है ठीक है, तो क्या हो जाएगा, humanity is taller than, अब first person को हम लोग last में लिखते हैं, first person को हम लोग क्या करते हैं last में लिखते हैं, तो last क्या है, जी first था हमारा रितिका, उसे last में लिखेंगे जी रितिका, यह sentence अभी भी क्या है अधूरा है, और यह sentence अभी भी क्या है, गलत है, क्यों? क्योंकि हमारा जो यह sentence था, यह किस में था affirmative sentence था, PD का कैसा sentence था, affirmative sentence sentence था, और हमने क्या पढ़ा था अभी थोड़ी देर पहले, कि हमारा जो rule था, और उसकी जो steps थे, उसे steps में हमने ये देखा था कि यदि आपका sentence affirmative होता है, तो आप उसे negative कर दें अब देखें, यहाँ पर हम लोग क्या sentence देख रहे है, affirmative sentence है जब भी हम इसका cd करेंगे, तो क्या करेंगे हम इसे negative करेंगे, तो इसका मतलब यहाँ पर क्या लग जाएगा, not लग जाएगा बाते क्लियर हो गई, हिमानसी is not taller than रिकी का अब यह sentence सही है, और यह sentence किसका हो गया डियर, यह cd का हो गया, चलिए इसी तरह से अगला sentence हमारे सामने है, कुंदन is so great as mahi, ठीक है तो क्या करेंगे इस sentence में भी हम लोग जो है, mahi, यानि कि last में हमारा, अगर हम देखें तो यह sentence क्या है वई, इसमें subject यह है ठीक है, यह हमारा helping of है और यह हमारा so great as हमारा क्या हो गया, यह td हो गया ठीक है, और यह mahi क्या हो गया हमारा, object हो या इस तरह से मान के चलें तो, ठीक है, अब यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इस object को हम लोग first में लिखेंगे, मतलब last person को first में लिखेंगे, मतलब माही हमारा पहले आ जाएगा, ठीक है, माही, उसके बाद यह similar noun है, तो इसके लिए हम लोग helping work का use करेंगे, is, उसके बाद फिर क्या हमारा, हमारा जो PD है, हम इसे change करेंगे, PD को change करेंगे, लेकिन आपको पता है, यह sentence जो किसका affirmative का है, तो change करने से पहले यह भी धियान देना है, कि affirmative sentence तो क्या कर देंगे, negative, निगेटिव यह नहीं, not लगा देंगे, तो माही is, not, अब so great as, PD को change करेंगे, किस में? CD में, तो चुकि हम क्या कर रहे है, transfer ही कर रहे है CD में, तो PD change हो जाएगा CD में, तो great क्या हो जाएगा, greater, great हो जाएगा dear, greater, और इसके बाद क्या लेता है CD, CD अपने बाद देनल लेता है, देनल लगा देंगे, उसके बाद फिर पुंदन यह सेंटेंस बन गया उसी प्रकार से अगला सेंटेंस है मौदीजी इस नौट एस ग्रेट एस अब्दूलकलाम मौदीजी इस नौट एस ग्रेट एस अब्दूलकलाम अब यह सेंटेंस जो है यह सेंटेंस में क्या करेंगे आप इस सेंटेंस में आप देखेंगे क मौदी जी अरे कि इधर चला गया है कि अधर कि अधर चला गया है कि अधर बात नहीं कि अधर तो चलिए आगे बढ़ते हैं तो यह जो सेंटेंस है मौदी जी जी इस एक चीज देखने वाली बात है ठीक है अब यह सेंटेंस जो है इसमें एक चीज देखने वाली बात यह है कि सेंटेंस जो आपका निगेटिव है कैसा सेंटेंस है निगेटिव सेंटेंस है अब इस निगेटिव सेंटेंस को आपको क का CD करेंगे तो आप आसानी से इसका कर सकते हैं और इसका आप कर लेंगे खुद से जैसे कि क्या हो जाएगा एपी जे अब्दुलकलाम is क्या हो जाएगा greater than greater than मौदेजी not हमारा हट जाएगा ठीक उसी प्रकार से he is as handsome as you अब he is as handsome as you तो ऐसे sentence में आप देखेंगे कि अब्जेक्ट हो गया ऐसे sentence को आप बनाएगे तो यू हमारा शुरू में आजाएगा मैं sentence को बना देता हूं कहीं आपको तकलीफ न हो जाएगा चलिए sentence को ले करके चलते हैं लास्ट वाला फॉर्सल हमारा फॉर्स्ट में आजाएगा तो हम क्या करेंगे यू के साथ क्या लगना है आर लगना है जबकि यहां देखेंगे he के साथ इस लगा हुआ है तो थोड़ा से ये भी देखके चलना है U के साथ क्या लग जाएगा? R लगेगा और क्या है? As a handsome as तो as a handsome as आप करने क्या जा रहे हैं इसका? CD करने जा रहे हैं और आपको पता है कि handsome कितने cell level का है? handsome कितने cell level का है? 2 cell level का है तो 2 या 2 से अधिक cell level का जो होता है उसका अगर हम CD करते हैं तो more लगाते हैं और SD करते हैं तो most लगाते हैं यह सभी यह आप सभी जानते हैं और यह जो sentence है किस में है? affirmative sentence है तो हम क्या करेंगे? not लगा देंगे मतलब negative बना देंगे तो you are not अब handsome में क्या कर देंगे? more जोर देंगे हाँ जी more add कर दिया उसके बाद handsome हो जाएगा handsome then आपको पता है कि CD अपने बाद क्या लेता है? then लेता है more handsome then उसके बाद हमारा subject क्या था? वन्हीं फर्स्ट वर्सन था ही तो लास्ट पॉर्सन में भी क्या कर देंगे? ही ही कर देंगे चीक है? सेंटेंस बन गया इसी तरह से दूसरा सेंटेंस है पुर्णिया is as large as भागलपूर ऐसे सेंटेंस को भी आप आसाने से बना सकते हैं ये भी सेंटेंस affirmative है और इसे भी आप क्या करेंगे? लास्ट पॉर्सन को फर्स्ट में लाएंगे फर्स्ट पॉर्सन को लास्ट में ले जाएंगे उसके बाद फिर इस लगाएंगे फिर उसके बाद ये affirmative sentence था आप इसे negative कर देंगे और large था क्या कर देंगे? larger कर देंगे उसके बाद फिर then पुर्णिया, clear हो गए बाते आप ऐसे sentence को आसानी से आप बना पाएंगे इसलिए मैंने आपको क्या किया हुआ है आगे कुछ exercise दिये हुए है उन exercise को आप देखेंगे और इन exercise को अपने copy में note कर लेंगे dear, note करने के बाद इसे अपने से बनाने की कोसिस करेंगे और बनाने के बाद इन सारे इन सारे जितने भी exercise में जितने भी questions हैं इन सारे questions का answer आप मुझे comment box में type कर comment कर बताएंगे ताकि मैं इन्हें देख सको कि आप ने कितना सही बनाया और कितना गलत बनाया, ठीक है जी यह सारे के सारे questions आप सब के लिए है, इन सारे questions को आप देखिए, ठीक है, यह सारे questions आप सभी के लिए है, इन सारे questions को आप लोग देखिए और इस questions को आप सभी बनाईए ठीक है, इसका पेडियाप मैं आपको टेलिग्राम पे सेंट कर देता हूँ टेलिग्राम पे जाकर के आप इसे डाउनलोड किजिए और इसे अपने कापी में लिक करके आप इसे बनाई मिलते हैं फिर अगले वीडियो